कैसे हैं आप लोग? Welcome to Goswami classes. आज हम लोग क्लास 10 का एक टॉपिक है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जिसमें से हम बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूले को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है क्वाड्रेटिक formula. और आप लोगों को शायद जानकारी ना हो, इसको हम लोग श्रीधराचार्य मेथड भी कहते हैं क्योंकि ये एक इंडियन मैथमेटिशियन ने ड्राइव किया था। हालांकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करें तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम लोग दो मेथड से सॉल्व करते हैं। एक मेथड आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, that is factorisation, जिसके बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं formula मेथड। तो आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने के पास आपके दो तरीके हैं, एक तो फैक्टराइजेशन है, दूसरा है आपका formula. जैसा क्वेश्चन आएगा, जिस ढंग से कहेगा, अगर वो कहता है कि फॉर्मूले से सॉल्व करना हो तो आप फॉर्मूले सॉल्व करेंगे, और आपसे बोलता है कि फैक्टराइजेशन से करिए तो आप फैक्टराइजेशन करेंगे। और अगर आपसे वो कुछ नहीं कहता है, सिर्फ सॉल्व करने की बात करता है, तो आप क्या करेंगे, उसको किसी भी मेथड से सॉल्व करेंगे। और इसमें इस लेक्चर में हम लोग इसका यूज़ भी सीखेंगे कि कैसे हम लोग इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं कि हमें कैसे इसको सॉल्व करना है। हमको जो इक्वेशन दे रखी है वो दे रखी है a x square plus b x plus c, हमें इसे सॉल्व करना है। तो हमारे पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम इसमें क्या करें, कैसे करें। आप सबसे सिंपल चीज़ एक रिकॉल करिए, ये बताइए मुझे कि a square plus b square plus 2ab क्या होता है। ये होता है आपका a plus B का स्क्वायर। तो a square plus b square plus 2ab हम इसी पॉइंट के बेसिस पर श्रीधराचार्य जी ने इस मेथड को ड्राइव किया है। हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश करेंगे। और ये कब बनेगा, जब तक हमको ए स्क्वायर बी स्क्वायर और 2ab ना मिल जाए। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर x का स्क्वायर तो है लेकिन ए स्क्वायर फॉर्म में नहीं है। तो हम सबसे पहला काम क्या करेंगे, यहाँ पर जो पहला टर्म हमारा है उसको हम कम्प्लीटली स्क्वायर के फॉर्म में चेंज करेंगे। तो ये कम्प्लीटली स्क्वायर के फॉर्म में कैसे आएगा, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमको ए को हटाना पड़ेगा। इसलिए हम सबसे पहला काम क्या करेंगे, यहाँ पर हम पूरी की पूरी इक्वेशन को ए से डिवाइड कर देंगे। तो इसलिए हर एक टर्म ए से डिवाइड होगा और उधर लेफ्ट हैंड साइड में भी क्या होगा, 0 ए से डिवाइड हो जाएगा। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर ए और ए कैंसिल हो जाएगा और क्या आ जाएगा, ये simple a x square plus b x upon a plus c upon a is equal to 0।
आगे देखिए ये डिवाइड हो गया, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि क्या जाएगा एक्स स्क्वायर, और ये यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे हमने इसको x into b upon a के फॉर्म में लिखा है, वो मैं भी बता रहा हूँ कैसा क्यों लिखा है, plus c upon a equal to 0। अब आपने यहाँ क्या किया, यहाँ पे अगर ध्यान से देखिए तो ये जो टर्म आपने लिखा है ये स्क्वायर के फॉर्म में आ गया है, और अगर आप यहाँ पे ध्यान दें तो ये क्या है a into B, जो कि मैं ऑलरेडी यहाँ पर नीचे मैंने लिखा हुआ है, तो a square plus a b। लेकिन हमें किस चीज़ की रिक्वायरमेंट थी, हमें रिक्वायरमेंट थी a square plus 2ab। तो हमारे लिए अगली समस्या क्या है कि यहाँ पर हमें क्या लाना है, यहाँ पे हमें 2 लाना है, इस मिडिल टर्म में 2 लाना है। तो इस मिडिल टर्म में 2 लाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर 2 से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। आगे देखिए वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, bring 2 in the middle term. तो हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ देखिए ध्यान से, इस टर्म में हमने यहाँ पर 2 से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। यहाँ क्या हो गया, 2 फ्रंट में आ गया और b upon ए में क्या किया हमने 2 से डिवाइड कर लिया। इसके आगे फर्दर देखिए इसको क्या किया गया है। अब इस पूरे एक्सप्रेशन को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए ध्यान से, x क्या है आपका a है, और यहाँ पर ये x a हो गया, तो ये क्या आ गया आपका a square, और यहाँ पे अगर आप ध्यान दीजिए तो क्या आ गया, ये 2ab आ गया। आपको a plus B का स्क्वायर बनाने के लिए जो चीज़ की रिक्वायरमेंट थी आपको पूरी पूरी चीज़ें मिल चुकी हैं। क्या मिल गया है, a square मिल गया है प्लस 2ab मिल गया है। अब यहाँ पे क्या बाकी रह गया है, अब यहाँ पे बाकी रह गया है b square, यहाँ पे बाकी रह गया है b square. तो अब आगे क्या करेंगे आप, यहाँ पर b square लाने के लिए आपका b क्या है, यहाँ पर आपका b है आपका b upon 2a, इसका स्क्वायर क्या करेंगे आप, दोनों साइडों में ऐड कर देंगे। इक्वेशन में कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा अगर ऐड की जा रही है तो वो दोनों साइडों में ऐड की जाती है। और ये आपका एक्सप्रेशन आ गया जिसमें आपको इसकी रिक्वायरमेंट है, इसकी ज़रूरत है, इसकी ज़रूरत है और इसकी ज़रूरत है। आप क्या करेंगे, c upon ए को उस साइड में शिफ्ट कर देंगे। c upon इधर प्लस है, उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो उसके बाद अगला आगे का स्टेप देखिए आप, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमने c upon ए को उधर शिफ्ट कर दिया तो ये क्या आ गया आपका, ये आपका आ गया माइनस c upon ए। और ये इस स्टेटमेंट को अगर आप ध्यान से देखिए तो ये क्या हो चुका है, ये a plus B के स्क्वायर के फॉर्म में आ चुका है। ध्यान से देखिए क्या है, a square, ये क्या है 2ab plus b square, और a square plus 2ab plus b square क्या होता है आपका, a plus B का स्क्वायर।
नेक्स्ट पेज पे आते हैं हम लोग। अब देखिए तो ये क्या जाएगा आपका, ये चीज़ आ जाएगी आपकी a plus B का स्क्वायर, जहाँ पे a क्या था आपका, a था x और b क्या था आपका b upon 2a। और जब हम राइट हैंड साइड में आएंगे तो यहाँ क्या करेंगे हम लोग, जो हमारा c upon ए था, जो हमारा ये c upon ए था, यहाँ क्या करेंगे हम इसके बेस को सेम करेंगे, मतलब इसके डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों साइड में 4a से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। जब नीचे हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, ये 4a square आ जाएगा। वही काम यहाँ सिस्टम में लिखा हुआ है। देखिए यहाँ क्या किया उन्होंने, 4a से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया है। अब क्या हो गया यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर सेम हो गए, और अगर फ्रैक्शंस के डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो वो न्यूमरेटर में डायरेक्टली ऐड और सब्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो ये क्या जाएगा आपका b square minus 4ac आ गया। और आपको एक चीज़ की जानकारी शायद होनी चाहिए कि अगर आपका x square is equal to a square लिखा हुआ है तो उस केस में x की वैल्यू क्या आती है आपकी, प्लस माइनस ए आती है। और अगर x is equal to x square is equal to a लिखा हुआ है तो उस केस में क्या आती है, plus minus root of a आती है। इन दोनों केसेस को आप समझ लीजिए। अगर यहाँ से स्क्वायर हट रहा है तो इधर जब आएगा तो क्या आएगा, प्लस माइनस लग जाएगा, प्लस रूट लग जाएगा। तो यहाँ पर क्या है आपका, ये केस यहाँ पे आ रहा है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर देखिए, यहाँ से जब स्क्वायर हटेगा, यहाँ से जब स्क्वायर हटेगा तो यहाँ क्या जाएगा, रूट लग जाएगा। और वही काम यहाँ किया गया है नेक्स्ट स्टेप में, यहाँ से x plus b upon 2a के स्क्वायर में से यहाँ से स्क्वायर हटाया गया है और यहाँ क्या लगा दिया गया है, x plus minus root of b square minus 4ac upon 2a। फिर से देख लीजिए, अगर x square is equal to a लिखा हुआ है then x की वैल्यू क्या आएगी, plus minus root of a आ जाएगी। वही चीज़ यहाँ पे हुई है। अब रूट क्या होगा, जब भी रूट फ्रैक्शंस में होता है तो क्या होता है, रूट न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों पे क्या हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। कहने का मतलब ये है कि रूट ऑफ ए बी लिखा हुआ है, ए अपॉन बी लिखा हुआ है, तो वो क्या आएगा, root a upon root b हम लोग लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ है, रूट आपका दोनों साइड में, दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया है। अगले स्टेप में क्या आ जाएगा आपका, 4a square root से बाहर जाएगा और वो क्या आएगा, 2 आ जाएगा। अब क्या करेंगे हम लोग, x की वैल्यू निकालनी हमें, तो b upon 2a हमारे पास x के संग में एक्स्ट्रा है, क्या करेंगे इसको इधर शिफ्ट कर देंगे, ये इधर प्लस में है तो जाएगा क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। तो ये क्या जाएगा आपका, minus b upon 2a plus minus root of b square minus 4ac upon 2a। ध्यान से देखिए तो यहाँ पर दोनों नंबर्स में, दोनों फ्रैक्शंस में क्या है आपका डिनोमिनेटर सेम है, इसलिए ये डायरेक्टली ऐड सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। तो फाइनली क्या आ जाएगा आपका x equal to minus b plus minus root of b square minus 4ac upon 2a। इसी को हम लोग क्वाड्रेटिक formula कहते हैं और श्रीधराचार्य <coughs> मेथड भी कहते हैं। हेंस अगर आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये दी हुई है a x square plus b x plus c, तो आप जो formula यहाँ पे अप्लाई करेंगे वो क्या होगा, x equal to minus b plus minus root of b square minus 4ac upon 2a, जहाँ पे a क्या है, a coefficient of x square है और b क्या है, b आपका कोफिशिएंट ऑफ x है और c क्या है आपका, c आपका कांस्टेंट टर्म है। ठीक है बच्चों, तो आपका formula क्या आ गया, x equal to minus b plus minus root of b square minus 4ac upon 2a। चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये सीखा कि कैसे हम लोग क्वाड्रेटिक फार्मूले को ड्राइव करते हैं। हालांकि NCERT में, मतलब जो बच्चे CBSE board के हैं उनके यहाँ जो ये मेथड है, जिस मेथड से हम लोग ड्राइव कर रहे हैं उसको बोलते हैं perfect square, making perfect square. तो परफेक्ट स्क्वायर मेथड से भी क्वेश्चन उनके कोर्स में हैं। बहरहाल अभी हम लोग टू the point रहते हैं। मैंने यहाँ एक क्वेश्चन लिया है, लिखा है question 6x square minus x minus 2, 6x square minus x minus 2 using formula. यहाँ उन्होंने क्लियर लिखा है कि इसको formula मेथड से सॉल्व करिए। तो चलिए वेट ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ क्या करेंगे हम लोग, 6x square, x के इंटू में कुछ नहीं तो वहाँ क्या छुपा हुआ है, 1 छुपा हुआ है। तो 6x square minus 1x minus 2 equal to 0। इसको क्या करेंगे हम लोग, a x square plus b x plus c से कंपेयर करेंगे और जब आप कंपेयर करेंगे तो a equal to 6 आ जाएगा, b equal to minus 1 sign के साथ में ध्यान रखिएगा लिखेंगे हम लोग, और c की वैल्यू क्या आएगी, -2 आ जाएगी। ए बी सी की वैल्यूज आ गई। इसके बाद हम लोग formula अप्लाई डायरेक्टली नहीं करेंगे। हमको फॉर्मूले में एक टर्म दे रखा था b square minus 4ac, तो अगर हम लोग इस टर्म को पहले निकाल लें बच्चों तो हो सकता है हम लोग से एरर बहुत ही कम हो और क्वेश्चन हम लोग का सही हो जाए। तो हम क्या करेंगे, मतलब मेरा सजेशन है, मेरी सलाह है कि आप सबसे पहले b square minus 4ac निकालेंगे। और ध्यान रखिएगा जहाँ तक बच्चे गलती करते हैं, वैल्यूज़ प्लीज़ डायरेक्टली मत रखिएगा कि डायरेक्ट सॉल्व कर दीजिए हवा में। आप क्या करेंगे, b की वैल्यू को पुट करेंगे, ए की वैल्यू को पुट करेंगे और सी की वैल्यू को पुट करेंगे, सारी वैल्यूज़ आप पुट करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर वैल्यूज़ पुट की हैं, बी की वैल्यू -1, 4a, ए की वैल्यू सी 6 है और सी की वैल्यू क्या है, देखिए -2 है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए आराम से। ये क्या आएगा, 4 into 2 8, 8 into 6 48 और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो क्या 48 प्लस 1 क्या है आपका 49, मतलब b square minus 4ac की वैल्यू क्या गई आपकी 49। अब आपके पास आगे सॉल्व करने के लिए कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन लगभग सॉल्व हो चुका है। formula क्या है आपके पास, formula आपके पास है x minus b plus minus root of b square minus 4ac upon 2a। हम क्या करेंगे यहाँ पर वैल्यूज पुट करेंगे, वैल्यू पुट करिए। बी की वैल्यू क्या है, -1 है। देखिए यहाँ पर बी की वैल्यू सीधे सीधे हवा में बात नहीं की गई है, यहाँ क्या करेंगे आप लोग, वैल्यू पुट करेंगे। ये स्टेप टीचर चेक करता है, एग्जाम में स्टेप चेक किए जाते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा आपका, आपने बी की जगह -1 रख दिया, उसको ब्रैकेट में लिख दिया प्लस माइनस रूट 49 और 2a 2 into 6। तो ये क्या हो गया आपका, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये 1 आ जाएगा, प्लस माइनस 49 रूट के बाहर आएगा तो क्या आएगा, ये 7 हो जाएगा और 6 इंटू 2 क्या आ गया बेटा आपका 12 आ गया। इसको फर्दर आगे देखते हैं तो देखिए प्लस माइनस है इसलिए एक रूट क्या आएगा 1 प्लस 7 अपॉन 12 आ जाएगा और एक रूट क्या आएगा 1 माइनस 7 अपॉन 12। और इसको अगर हम लोग आगे देखें तो ये 1 प्लस 7 8 आ जाएगा, 8 बाई 12 और 1 माइनस 7 माइनस 6 अपॉन 12। आगे बढ़ते हैं तो ये 4 4 2 जा 8 और 4 3 जा 12 और 6 1 जा 6 2 जा 12। तो ये क्या जाएगा आपका x equal to 2/3 and x equal to -1/2। Hence आपके जो आंसर आएंगे वो क्या आएंगे, -1/2 और 2/3। इसी को x की वैल्यूज़ को ही हम लोग रूट्स कहते हैं। रूट्स कह लीजिए या सॉल्यूशन कह लीजिए, दोनों एक ही बातें हैं। लेकिन हाँ, ये दोनों टर्म्स आपको क्वेश्चन में दिखाई दे सकते हैं कि रूट्स निकालिए या सॉल्यूशन निकालिए। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा हल्का सा इस पर लेवल बढ़ाया गया है। क्या किया गया है, थोड़ा सा इसमें एक रूट वाले क्वेश्चन हैं तो इसके लिए आपको रूट की थोड़ी सी क्लैरिटी होनी चाहिए। चलिए खैर क्वेश्चन देखते हैं। 4√3 x square, 4√3 x square 5x minus 2√3। जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन बताया था कि इसको क्या करेंगे हम लोग, a x square plus b x plus c से कंपेयर करेंगे। कंपेयर करिए, देखिए एक्स स्क्वायर का कैंसिल, आप इसको छुपा दीजिए तो क्या है, a equal to 4√3 आ गया, इसको छुपा दीजिए तो b equal to 5 आ गया। यहाँ डायरेक्टली देखिए आप c आ गया तो c क्या आ गया आपका -2√3। फिर आगे बढ़ते हैं, वही काम फिर करेंगे हम लोग। यहाँ क्या करेंगे हम लोग, b square minus 4ac की वैल्यू निकालेंगे। b की वैल्यू कितनी है, 5 है, तो ये 5 का स्क्वायर आ गया। 4a, a की वैल्यू कितनी है, a की वैल्यू 4√3 है और c की वैल्यू कितनी है, -2√3 है। तो 4 4 4 4 जा 16, 16 2 जा 32, 32 आ गया। ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका, प्लस हो जाएगा, और √3 इंटू √3 में एज it is लिख दिया। हालांकि आपको नॉलेज है कि √3 इंटू √3 क्या होता है, 3 होता है। तो ये 32 इंटू 3, इसको हम सॉल्व करेंगे तो 3 2 जा 6, 3 2 जा 9, तो 25 प्लस 96 क्या आएगा आपका, 121 आ जाएगा, 121। तो b square minus 4ac की जो वैल्यू हमारे पास आई है, b square minus 4ac की जो हमारे पास वैल्यू आई है वो क्या है, ये 121 आ गई है। अब मैक्सिमम कैलकुलेशन इसकी हो चुकी है। क्वाड्रेटिक formula क्या होता है आपका, x equal to minus b plus minus root of b square minus 4ac upon 2a, और वैल्यू रखेंगे यहाँ पर हम, b की वैल्यू 5 थी तो ये क्या जाएगा आपका, माइनस बी लिखा हुआ है, माइनस 5 आ जाएगा, plus minus 1 2 1 121 into 2a। तो 2 ए की वैल्यू क्या थी आपकी, देखिए ए की वैल्यू आपकी थी 4√3, 4√3 थी। तो उसके आगे क्या करेंगे हम लोग, 121 रूट से बाहर आएगा तो ये क्या आ जाएगा आपका 11 आ जाएगा, और नीचे क्या आएगा 8 √3 आ जाएगा, माइनस 5। अब -5 प्लस माइनस 11 अपॉन 8 √3, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो एक ये आ जाएगा, ये आ जाएगा। एक बार हमने क्या किया, -5 प्लस 11 ले लिया, एक बार हमने -5 माइनस 11 ले लिया, तो -5 प्लस 11 क्या आ जाएगा आपका 6 अपॉन 8 √3, और ये क्या जाएगा आपका -5 माइनस 11 माइनस 16 अपॉन √3, 8 √3 सॉरी। तो इसको आगे हम लोग सॉल्व करते हैं। अब देखिए 6, ये दोनों 2 से डिवाइड हो रहे हैं, 2 3 जा 6 और 2 4 जा 8, तो ये क्या आ जाएगा आपका 3 अपॉन 4 √3, और ये 8 8 2 जा 16, तो ये क्या है आपका -2 अपॉन √3। यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने उसको और सॉल्व कर दिया है। अगर आप नीचे डिनोमिनेटर में √3 नहीं रखना चाहें तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर √3 से मल्टीप्लाई 3 को हम लोग ब्रेक कर सकते हैं, √3 इंटू √3, तो ये √3 √3 कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या है आपका ये √3 अपॉन 4 आ जाएगा। तो आपके यहाँ पर x की दो वैल्यूज आ गई, -2 अपॉन √3, और दूसरी वैल्यू आपकी आ गई √3 अपॉन 4। तो इससे आप लोगों ने सीखा बच्चों कि कैसे हम लोग क्वाड्रेटिक फार्मूले को यूज़ कर सकते हैं, और हमने यहाँ पर दो क्वेश्चन बताए हैं, बाकी आप लोग अपने आप से क्वेश्चन कर सकते हैं। और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में, फैक्टराइजेशन मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.